हेलो बूर्णिंग स्टूरेंट्स आई हो आलार फटेंट फैल मुझे लग रहा है आपनों वीडियोस बड़े अच्छे से देख रहे हैं जो नहीं देख रहे हैं मैं फिर से रपीट कर रहे हूं वो भी देखना स्टार्ट करें ठीक हैं अगर आप लोगों ने साइक्स अच् पर लें तो अफेटर में तो दिक्कत आने का सवाल ही नहीं हुए था थीक है तो इसलिए आप लोग जो में इन स्ट्रक्चर को यह देखें हम लोग का चल रहा है था पाइनस में रिप्रोड़ुक्शन वी हम लोगों ने ला सेप्चर में देखा कि मील कॉन और फीमील कॉन पाइनस पलाओं कि बड़े माइक्रों बोल रहा है मेंज को में प्रिफ्मील को घना चाहि और प्रिफर छोखें माइक्रों नॉपकर होते हैं क्यों कि ञआ हैं मेल नुजा schneller Secondly... कैसा पादा है कैसा थी है उँभहapore यह लिंगाश मी है और हमने मील कॉन का structure देखा मील कॉन ऑवे ग्रूक में प्रेजेंट होते हैं औफीमील कॉन पहोते हैं मील कॉन का ग्रूप है वह मात Кणिष भीर ग्रूप में सकता ग्रूप होते हैं पहों पहले सार में यम्ट सीमें होते हैं सैंक्रड जा rif मिचार होते हैं 12 में दौन माइपिरों स्पार सबस में जहां sporangia formation में एक से जादा help पार्ट लेती हैं क्या होता है जब एक से जादा कोशिक आई sporangia formation में पार्ट लेती है तो उसको हम कहते हैं यूँज़ज़नेट मैंथर तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से यूज़ज़नेट मैंथर देखा उसके बाद हम लोग बात करते हैं माइक्रोसपोर का टटार बनाता मीन्स चार माइक्रोसपोर एक साथ होता है जबकि मेगासपोर में बनते चारी हैं लेकिन उन चार में से तीन जो होते हैं वो क्या हो जाते हैं दी जन्रेट हो जाते हैं तीन क्या हो जाते हैं दी जन्रेट हो जाते हैं नस्ट हो जाते हैं फिर हम लोग बात करें यहां पर आगे तो यह जो मारे मीनी घ्यामिट फिर आ पहले हम बात करें मील यानिटोफाइट में जुमारे माइक्रोस्पोर होगे वो साइकल्स में जो माइक्रोस्पोर था वो इस तरह से था यहां पर जो पाइनस होता है यहां पर जो एक्जाइन है वो आउट्ग्रोथ निकालकर फिल्ग माना होती है यह इसमें एक्जाइन होती है यह एक्जाइन होती है और यह दो विंग होती है तो इस तरह से इनका पॉलर्ग्रीन जो होता है वो विंग स्ट्रक्चर का होता है आप बात आती है कि यहां पर जो जब भी आपका डवलप्मेंट होता है मतलब मील गैमिट्स बनती है तो एक चीज होती है पॉली दीशक परादड परादड का मतलब होता है पराद कणों का पॉलन ग्रीन का फीमील गैमिट तक पहुचनी का जो प्रसीज़र है उसको हम क्या क करो यह आपका वायों की द्वारा भी हो सकता है जल की द्वारा भी हो सकता है कोई जानवर की द्वारा भी हो सकता है किसी बर्ड की द्वारा भी हो सकता है तो कोई ना कोई पॉली पॉलीशन एजल होगा क्योंकि यहां पर सेल्फ पॉलीशन की प्रॉबिलिटी लगबग ख कॉन अलग अलग बन रहे हैं मील कोन अलग बन रहा है स्थ ऑलग बन रहे है तो सेलफ पॉलइशन होनी तो कंफॉर्म कोई कंडीशन ही ना थे कि सबस्टा होता है जब मेल-फि जुद्टा एक ही फ्लार या एक ही पॉल्वें तो यहां पर ऐसे condition होना नहीं है और cross pollination वो किसके थ्रू होता है किसी नहीं किसी एजंट के थ्रू होता है means कोई नहीं साधन जरूदी है जिसके द्वाड़ा आपका पॉलिण समय तो यहाँ पर pollination जो होता है वो जादा तर air के जो होता है vaio की दोर ना होता है हाँ कई बर insects से भी हो जाता है लेकिन mainly vaio की द्वारा यहाँ पर परादण होता है अब हम लोग देखेंगे कि pollination से पहले क्या changes है और pollination के बाद में क्या changes है वो सारी चीज़े आपको यहां पर देखने को मिलेंगे ठीक है प्री पॉलिनेशन डवलप्मेंट और पोस्ट पॉलिनेशन डवलप्मेंट तो इसमें नम्रक फर्स हमारा होगा प्री पॉलिनेशन डवलप्मेंट ठीक है अब प्री पॉलिनेशन डवलप्मेंट में आप थो गीट हमारे मैक्रों क्यों क्यूंकि घी नमारा क्या होगा लिग होगा इस loyalty मैंने हाँ दो फिंक बना दिन 29 साथist VO सबस्क्राइं हूं सबस्ट i Sonjaupl Katie पिन इसमें क्या हुआ था यहां पर भी क्या होगा चEOFF होते हैं यहां पर चाहिआ इसंद्ट हर सूं थोसम हूं जब में है आपकी दो सेशने हैं बनिदी कि नहीं कौन कौन सी एक थी आपकी ट्रॉठी जटी और यह की अंत्री जटी। रहे अगर आप लिखने है नोल्स या नहीं लिखे में हैं आपको अन्सेंट कर दिये तो आप लोग देखेंगे किस तरह से दूट सेल्स थी आप साइकस में कंटिन्यू देख रहें हैं कि मैं साइकस में चाहा आ alegres होगा और आप इक्वल डीजिन से 2 सेल थी ख्लॉटियर सेल और थी तो यहां पर भी आप डिजर होगा यह एक जाइन है इसकी यह एन टाइं और यह वर्य यह यह तो है यह इसका देँस है आब यहां बने अनिक्वल्ड डिविजन होगा, आप आनिक्वल्ड डिविजन से टू सेल्स करेंगे, वहाँ पर टू सेल्स बन रही थी प्रोच्टियल सेल और अंच्टियल सेल, यहाँ थोड़ा सा चीज़ है, अपने धान से देखें, यहाँ पर यह बनेगी फर्स प्रॉथियर सेल और ये बनेगी एपिकल सेल उससे थोड़ा सा चीज़ आ है अब आगे जो वारी फर्स प्रॉथियर सेल है तो ये आगे विभाजन नहीं करें और हमारी जो एपिकल सेल है इसमें डिविजन है तो दिविजन इन आपिकल सेल अब इस आपिकल सेल में जब दिविजन होगा नॉमली अब यहां में क्या हो रहा था दिविजन इन एंट्रीडियर सेल यहां किसमें हो रहा था एंट्रीडियर सेल में दिविजन हो रहा था और एंट्रीडियर सेल में ये प्रॉथिडियर सेल थी एंट्रिवियल सेल में डिविजन से दो सेल वाँ थी एक जनरेटीव सेल और एक ट्यूग सेल साइकस में साथ साथ में दिनके चाल रहे हूं कि जिससे आप लोग को याद रहें और यह थ्री सेल पॉरण ग्रें था जो किसके रिए रेडी था आपका पॉलीजिंच के रिए थ्री सेल पॉरम ग्रें रेडी था यहाँ ठरबर पाइनस में देखें से क्यों होगा कि आपकी इस आपिकल सैल में डिविज़न होगा आपकी जो अपकी एस आपिकल सैल में डिविज़न होगा और divide होकर two cells वे यह होगी second procedural cell यह होगी entradial cell ठीक है यह होगी second procedural cell और यह होगी entradial cell अब आगे आपकी second procedural cell में धी division नहीं होगा अब आगे क्या होगा division in entradial cell ठीक है अब entradial cell में division होगा तो यह आपकी प्रॉथिडियल cell first यह प्रॉथिडियल cell second यह आपकी generative cell और यह आपकी cure cell ठीक है तो इस तरह से साइकस में आपका three cell pollen green होता है जबकि पाइनस में four cells pollen green था जबकि पाइनस में four cell pollen green है चार कोशिक यह pollen green है जो pollination करेगा दुबारा देख लें सबसे पहले आपका यह विक्ड विक्ड सब्वे बनानेगा यह आपका पंक नुमा माइक्रो स्बॉर में uniqual division होगा एसमाले बहाचन होगा जिससे दो कोशिक आपनेगी एक प्रोथीडियल शैल और एक epical cell इस प्रोथीडियल सैल में आगी division नहीं होगा थिकर एपिकल सेल में डिविजन होगा और एपिकल सेल में डिविजन होने से दो सेल बनेगी प्रोथीडियल सेल सेकिंड एंट्रीडियल सेल आगी प्रोथीडियल इसमें डिविजन नहीं है इस प्रोथीडियल सेल में भी डिविजन नहीं होगा ठीक है उसकी बाद जो एंट्रिडियल सेल में डिविजन होगा तो दो सेल बनेंगी जनरेटीव सेल और ट्यूब सेल ये चार कोशी की ये पॉलन ग्रीन अब पॉलिनेशन के लिए रैडी है अब यहां पर एरन की थू ये पॉलन ग्रीन फीमीन तक महुंचता है फीमीन कौन तक ये पॉलन ग्रीन अभी जाएगा ठीक है और फीमीन के पास जाने के बार ये क्या करेगा पॉलन चैंबर जो बनाया था हमने अव्यूल में उस पॉलन चैंबर पे प्रिजन जाके इखटा हो जागा क्या होगा पॉलन चेंबर में जाब कर यह इखटा हो जागा उसके बाद हमारी next pre-pollination की बाद second stage जो आएगी हमारी वो आएगी post-pollination development ठीक है post-pollination development में क्या होगा वो आप लोग देखेंगे अब आप देखेंगे की post-pollination में क्या होगा साइकस का मैं थोड़ा साथ में देखेंगे यहां तद साइकस आपके समझा गया नहीं आया जिनको वो भी दुबरा देख सकते हैं अब यह पाइनस का बिना आए हूं पाइनस में हमारा इस तरह से पेंडिशन थी यह मारा फूर सें पॉलन ग्रेंड यह प्रोथीडियल सेंट फरस्ट यह प्रोथीडियल सेंट सेंट की यह जेरिटिव सेंट और यह आपका क्यूब सेंट थीक है साइकस में क्या होगा प्रोथीडियल सेंट जेरिटिव सेंट और क्यूब सेंट थीक है तो इस तरह से आप लगों ने उसमें दिखा कि उसमें पौर सेंट स्ट्रक्चर ने और इस में आपकी गैं त्री सेंट स्ट्रक्चर है पॉलॆं रणाने के बाद हम लोगों अगे संगे धिक देखो इससे रसने ठीक है यह है यह है यह हमारी ट्यूप से और ठीक है ट्यूप से रोलेगा और डिविजर इन जनरेटिव से यह यह आपकी अब जो जनरेटिव सेल रहें हैंसी स्टॉक सेल और बॉघा इसे होते हैं हमारी नीओ एक सेल क्की है drastically और यह सेल कानका शेकर्न कहीं थी इंटेफि कर देखिया यह आपकी stocks है और यह आपका cubes है अब आगे क्या होगा division in body cell यहाँ बढ़े division in body cell ठीक है फिर उसके बार division जब body cell में हो जाएगा तो तो आप दिकोगे यहाँ पर यह procedural cell first यह procedural cell second यह आपकी stocks है और यह आपकी two main gants और यहाँ का tube nuclei यहाँ बढ़े इसी तरह इकी structure होगी यह procedural cell first यह क्योगी यह stocks है tube cell और यह two main gants यह आपका होगे यह one, two, three, four, five, six six cell main gametophat six cells main gametophat कर गी होगे five cells main gametophat तो आप लोगों ने देखा कि किस तरह से pinus और cytos भी each cell का difference है एक cell का और wings का difference है तो यह चीज़ आप लोगों को याद रख नहीं है कि किस तरह से इनमें six cell mil gametophat होता है और इसमें five cell mil gametophat होता है इतना सा difference है सिर्फ और से एक prothelial cell extra है जो pre-pollination development में थोड़ा सा changes था बाकिने को post-pollination development में अगर प्रothelial cell के दिविजन के बारे मैं छोड़ों तो बाकिन सब सेम है पर यहां भी जनरिटीड इन siल अटीव रहते हैंन्हां तरी यहां भी इननरिटीव सब्ती इन बायों फ्रिकिस थे इस अत्य इंस्पिड कहां फिल्क करनी किया और्टीव सल किया यहां यहां भाडिबा Mia ओकर स्थल का बाडी सेल बनेहां यहां दोनों में मील मील ग्यामेट्स जो है वो सिल ऐस्सद्सज जो है वह दोनहें आपको दिख रहे है यहां पर 11 महिने तक मील क्यांट जो होते हैं वो क्या निब इनक्ति फॉर्म में रहते हैं अगर आप जो पॉलिनीशन की बात करें पॉलिनीशन के बात जो में पोस्ट पॉलिनीशन जो डफलॉपमेंट हम लोग कर रहे हैं में यह पालन ग्रीज क्या बार कि आंके की ज़रल उसको होने में 11 लच जाता ग्यारा महीरी तब क्यों रहता सचित दी रहता है inactive form में रहता है उसके बार जाकिए एक्टिव इनक्टिव ron में रहेगा उसके बार यह क्या करेगा active form में आने के बार यह क्या करेगा active form में जैसे ही आएगा T spirituality material उसके बार हमारी regenerative cell है वो construct cell और body cell बनादेगी और जो हमारी body cell है वो divide होकर two male garments बना देती है अब ये two male garments कहा जाएंगे female garments पर जाएंगे तीक है तो अब हमें क्या बात करना है कि हमारे female gamut कैसे बने तो उसको देखने के लिए हम लोग पड़ेंगे कि female gamut तो नेक्स क्लास में सासजें किस तरह से लाइन की सर्षम्धू cierto बता है वो साही चीजें हम रेक्स क्लास प्ड़ेंगे अपर नेक्स्ट क्लास माले क्या होगी? फिवीर, ग्यावेटो, फर्थ. ठीक है? अज के लिए एकना बात है. नेक्स्ट क्लास में हम लग आगे को. ओके, थैंक्ट यू. अज क्लास में हम लगे को.